हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है सत्येंद्र सिंह और स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल English Lovers पर। तो दोस्तों, जैसा आप देख पा रहे हैं, बेसिक ग्रामर कोर्स का लाइव डेमो आज क्लास नंबर वन है। तो आज पहली क्लास में मैं आप सभी को यह बताना चाहता हूं कि English सीखने के लिए हमें ग्रामर की नॉलेज भी जरूरी है। तो बेसिक ग्रामर अगर आपकी अच्छी है तो English को समझने में, सुनने में और बोलने में, लिखने में आपको दिक्कत नहीं आती। तो बेसिक ग्रामर कोर्स मैंने इसी वजह से स्टार्ट किया है कि जो spoken english हम सीखते हैं उसके लिए बेसिक्स अगर हम English के नहीं सीखेंगे तो हम कहां से सोच के, क्या समझ के, क्या स्ट्रक्चर बना के बोल पाएंगे। तो इस ग्रामर कोर्स में आपके सारे पार्ट्स ऑफ स्पीच होंगे, सारे आपके टेंसेज होंगे, सारे आपके प्रेपोजिशन, कंजंक्शन, जो भी आप सोचते हैं English के मेन टॉपिक हैं, चाहे एक्टिव पैसिव वॉइस हो, नरेशन हो, reported speech, conditional, causative verbs, सभी आपको कराया जाएगा। कोई टॉपिक आपका छूटेगा बिल्कुल नहीं। ओके, तो जल्दी से लाइक कर दीजिए सभी और एक नई शुरुआत करते हैं आज आपके बेसिक ग्रामर कोर्स में spoken english के लिए सबसे ज्यादा जरूरी। तो आज की क्लास अगर आप लास्ट तक देखेंगे ना तो आपको खुद ही पता चल जाएगा कि कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट ये पूरा कोर्स आप सभी के लिए रहने वाला है। ठीक है, तो जल्दी से स्टार्ट करें। पहले लाइक कर दें भाई, लाइक करना जरूरी है। राम राम भाई, सबने राम राम। ठीक है, देखो बालकों, मैं पूरी कोशिश कराया करूं अगर भाई जितना मुझसे हो सके उतना, उससे भी ज्यादा मैं कहीं ना कहीं आपको दे सकूं। और आपसे मैं मांगता हूं अगर आप लाइक करते हो, आप जैसे मेरे और भाई बहन हैं वो भी जुड़ जाएंगे इस क्लास में, है ना। आपका कुछ बिगड़ना नहीं, वो कुछ सीख लेंगे, क्योंकि यूट्यूब लाइव नोटिफिकेशन सबको भेजता नहीं है। ठीक है भाई, समझ रहे हो? शुरू करें और आज बिल्कुल जीरो लेवल से शुरू करेंगे, एबीसीडी से। कैसे, मैं आपको दिखा देता हूं, मैं आपको दिखाता हूं बिल्कुल प्यार से। देखो भाई, ये है हमारा लाइव Class 1, यहां से हम शुरू करने वाले हैं, बिल्कुल प्यार से शुरू करेंगे। किसी को एबीसीडी भी नहीं आती हो ना तो भी कोई टेंशन नहीं, भूल जाओ। ठीक है, तो ये PDF जो है ये पूरा आप लोगों को कोर्स में दिया जाएगा। ठीक है, ये पूरे का पूरा आपको टेंशन कोई भी नहीं आएगी किसी भी चीज की। ठीक है, तो देखो भाई, live Class 1 English language, हम English भाषा सीख रहे हैं, भाषा या भाषा जो भी है, हम ये सीख रहे हैं। और हमें पता होना चाहिए कि अंग्रेजी भाषा सीखने के लिए हमें सिर्फ और सिर्फ क्या चाहिए, अल्फाबेट। अल्फाबेट यानी कि 26 अक्षर, क्योंकि पहले जो अक्षर हैं उनको जोड़ के शब्द बनता है, शब्दों को जोड़ के वाक्य बनता है और वाक्यों को जोड़ के आपकी भाषा बनती है, चाहे वो कोई भी भाषा हो। ठीक है भाई, तो सबसे पहले आप ये देखो आपको ये आता है या नहीं आता।
किस किस को ये नहीं आता? जिसको नहीं आता वो सीख लो। A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z या जी, किम्मा कह लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। जो यूके वाले लोग हैं, इंग्लैंड वाले, वो इसको जेड बोलते हैं और अमेरिका वाले इसको जी बोलते हैं। अब आपके ऊपर है, चाहे कुछ भी बोलो इसको, ठीक है, लेकिन बोलो, गलत बोलो सही बोलो, लेकिन बोलो, ठीक है। और ये जो आप पीला पीला देख रहे हैं ना, येलो येलो डर्टी फेलो, ये एक दो तीन चार पांच, ये पांच अक्षर ऐसे हैं जो पूरी कायनात को बदल देते हैं, यानी कि किसी के बोलने का तरीका पूरा बदल देते हैं ये। तो ये पांच अक्षरों से कुछ आवाजें निकलती हैं, उन्हें हम बोलते हैं वावल साउंड्स। इसीलिए इन पांच अक्षरों को बोला जाता है वावल्स। क्या बोला जाएगा बेटा? वावल्स इनको बोला जाता है। इनके अलावा बचे हुए इक्कीस जो शब्द हैं उन्हें बोला जाएगा कॉन्सोनेंट। और कॉन्सोनेंट वो होते हैं जो भी शब्द आप मुंह से निकालोगे ना, वो टक टक की आवाज कहीं रुक रुक के बोलोगे, ठीक है। ए ई आई ओ यू बोल के देखो, हवा अटक नहीं रही है, लेकिन और कुछ बोलोगे, B C D F G H I, I तो उसमें हो गया, J K L M N P Q, क्या होगा? गले में आवाज अटकेगी, इसीलिए इनको कॉन्सोनेंट बोला जाता है। मेन फंडा यही है, समझ आ गया? क्लियर? अब दोस्तों जो English की भाषा बनती है वो बनती कैसे है? वो बनती है ऐसे, ऐसे बनती है। मैं आपको ये डेमो दिखा रहा हूं ताकि आप लोगों को ना सारी चीजें समझ में आ जाएं। देखो बेटा, अगर आप अपनी हिंदी भाषा से English में ट्रांसलेट करना सीखना चाह रहे हो ना, तो कैसे बनती है वो ट्रांसलेशन? मैं अंग्रेजी पढ़ाता हूं, तो अभी मैं क्या काम कर रहा हूं? मैं अंग्रेजी पढ़ाने का काम कर रहा हूं आप सबको, ठीक है। और मैं की English होगी आई, पढ़ाने की English होगी टीच, और अंग्रेजी की बन गई ये English, ठीक है। तो I teach English. आपने देखा कि जहां सब्जेक्ट की जगह तो सब्जेक्ट आ गया, ठीक है, लेकिन ये जो बीच में आया है ना, ये English में चला जाता है आखिर में, और जो काम आप करते हो वो आ जाता है बीच में। इसीलिए सबसे पहले अंग्रेजी में कर्ता आता है यानी कि सब्जेक्ट, और उसके बाद आती है क्रिया यानी काम क्या हुआ है, यानी कि उसको हम वर्ब बोलते हैं, और जो भी बाकी जानकारी बच जाती है वो होता है आपका ऑब्जेक्ट। तो English का ये सेंटेंस स्ट्रक्चर है, ये वाला, ये आपका सेंटेंस स्ट्रक्चर है। सबसे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट, ये आपको समझना पड़ेगा, अंडरस्टैंडिंग चाहिए इस चीज के लिए, ठीक है, क्लियर, ओके। चलो भाई, इसके बाद आपको क्या समस्या आती है? आपको समस्या दो चीजों में आती है, ध्यान से सुनना आज, आज मैं कई चीजें क्लियर करूंगा आपकी, ठीक है।
सबसे पहले समस्या आती है बेटा, जो भी आपके सामने है वो अगर संख्या में एक है तो अगर उसको एक से ज्यादा कर देंगे तो English में क्या बोलेंगे, ये सीख लो सबसे पहले। ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा। जैसे बंदा, उसको आप बोलोगे पर्सन, लेकिन उसमें एक से ज्यादा बंदे हो गए उनको क्या बोलेंगे? पीपल। क्या बोलेंगे? पीपल। ठीक है, ध्यान से देखो। तो सिंगुलर का मतलब होता है बेटा एक वचन। जैसे ये कलम है, ये पेन है, अगर एक से ज्यादा हुई तो क्या बोलेंगे हम इनको? प्लूरल यानी कि बहुवचन बोलेंगे, पेन्स। जिसने ये नहीं समझा वो English की पहली सीढ़ी भी देख नहीं पाएगा। समझ आ रहा है आपको? तो आपको सबसे पहले ये सीखना चाहिए, उसके बाद इनको कैसे आप रूल्स में रखोगे वो चीजें बाद की हैं। ठीक है, तो पेन का बनता है पेन्स, पेज का पेजेस, चाइल्ड का चिल्ड्रन, मैंगो का मैंगोज। ठीक है, एक बच्चा हो तो उसको चाइल्ड कहते हैं, एक से ज्यादा हो तो उन्हें बच्चे यानी कि चिल्ड्रन कहते हैं। ठीक है, फिर अब कुछ रूल हैं, इनको बनाने के कुछ रूल हैं बेटा। तो ये रूल अगर आप सीख लोगे ना तो आपको किसी की मदद की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको रट्टा नहीं मारना पड़ेगा, आप हल्का सा सोचोगे और आपको याद आ जाएगा, अच्छा तो ये ऐसे होगा। ध्यान से देखो रूल्स कैसे बनते हैं प्लूरल बनाने के। बी अगर ज्यादातर आप बनाओगे तो एस जोड़ने से ही आपके प्लूरल बन जाएंगे। जैसे मक्खी मक्खियां, आंख आंखें, cow cows, cup cups, desk desk, window windows, pencil pencils, boat boats. ठीक है, समझ आ गया? तो एक तो आपको पता होना चाहिए कि क्या रूल होगा कि सिंगुलर से प्लूरल बने या कैसे बने। ठीक है बेटा, अब दूसरा रूल क्या कहता है? दूसरा रूल ये कहता है कि जो भी हमारे सामने शब्द आते हैं अगर उनके आखिर में एक्स लगा हो, एक्स लगा हो, एस लगा हो, डबल एस लगा हो, एस एच या सी एच लगा हो, तो क्या होगा? हम इनमें जोड़ देते हैं ई एस। क्या जोड़ देंगे? E S. और एग्जाम्पल क्या है आपके पास? बॉक्स का बॉक्सेस, डिश का डिशेस। तो आपको बस ये देखना है कि शब्द के आखिर में क्या आया है। अगर ये पांच शब्द, ये पांच लेटर आपको लास्ट में मिलते हैं तो आपको ऐसे बना देना है। ब्रश का ब्रशेस, बस का बसेस, ग्लास का ग्लासेस, गैस का गैसेस। समझ आ रहा है सबको? क्लियर हो रहा है बेटा? एंजॉय कर रहे हो? तो लाइक करने में कंजूसी क्यों? हाँ, अरे लाइक कर दिया करो कि मना बिगड़ा तारा, ठीक से भाई। अरे बतेरे बालक सीख जाएंगे, पुण्य का काम है। और आज वसंत पंचमी है, माँ सरस्वती का आज दिन है, आप सब पे कृपा होगी, ऐसा जरूर होगा। लाइक करो, आप सीख जाओ और बाकी भी सीख जाएं। अब देखो बेटा एक और चीज, आपने ये चीजें देखी होगी, जो एक शहर का नाम होता है उसको बोलते हैं सिटी, और एक से ज्यादा शहरों के बारे में बात करें तो क्या कहेंगे? सिटीज। तो इसी तरीके से अगर किसी आ, शब्द के आखिर में वाई आता है, वाई आता है, ठीक है, और वाई से पहले क्या आ जाता है? कॉन्सोनेंट। इसीलिए मैंने आपको पहले पहले बताया वॉइस और कॉन्सोनेंट क्या होते हैं, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है सीखने। तो बेबी का बेबीज बेटा, city cities, duty duties, family families, lady ladies, army armies, army armies. समझ आ रहा है सबको? क्लियर? बहुत बढ़िया। अब इसी तरह अगर आपके शब्द के आखिर में ई एफ या एफ ई आ जाए, ई एफ या एफ ई आ जाए, एफ या एफ आ जाए, तो आप क्या करोगे? आप जोड़ दोगे वी ई एस। एफ को हटा के आपने जोड़ना है वी ई एस, तो वाइव्स, ठीक है, लीफ का लीव्स, लोफ का लोव्स, ठीक है, वुल्फ का वुल्व्स, ठीक है बेटा, लाइफ का लाइव्स। क्लियर? अब अगर आप ओ से खत्म हो रहा है और ओ से पहले कॉन्सोनेंट है तो क्या लग जाएगा? ये लग जाएगा ई एस। ये आपको ना पूरी लिस्ट एग्जाम्पल के साथ मैं इसीलिए करवा रहा हूं, थोड़ा सा प्रैक्टिस करोगे ना और एक या दो बार इसको रिपीट करोगे, भाई टमाटो टमाटोज, अरे हाँ baby babies, okay, child children, next time दिक्कत ही नहीं आएगी, ठीक है, दिक्कत ही नहीं आएगी। तो बफलो बफलोज क्या बनेगा? बफलोज। आपको सिर्फ क्या करना है? जोड़ देना है ई एस इन सबके सामने। आम एक हो तो मैंगो, एक से ज्यादा हो मैंगोज, ठीक है, क्लियर। और अगर आपके सामने कुछ ऐसी आ जाती हैं जैसे हमारा ये दो तीन अलग अलग हैं, तो इनको याद कर लो बेटा बस। फूट का फीट, भाई एक पैर हो तो फूट बोलेंगे, दोनों पैरों को फीट कहते हैं। एक दांत हो तो उसको टूथ बोलते हैं, और सभी दांतों को क्या बोलेंगे? टीथ। माउस, एक चूहा हो तो माउस, एक से ज्यादा हो तो माइस। क्लियर है? क्लियर? इसी की तरह आदमी एक हो तो मैन बोलेंगे और एक से ज्यादा हो तो क्या बोलेंगे? अरे कमेंट भी कर दो एक आधे, ताकि पता चले आपको आता है थोड़ा बहुत, तो जीरो नहीं हो आप लोग, कॉन्फिडेंस रखा करो थोड़ा बहुत। एम ए एन का प्लूरल होता है मैन, चाइल्ड का चिल्ड्रन, शीप का शीप और फिश का फिश ही होता है, डियर का डियर ही होता है। तो ये कुछ चीजें आपको याद करनी पड़ेंगी बेटा। ये तो दोस्तों सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है पर्सन्स English में, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्यों? क्योंकि सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट हमारा सेंटेंस फॉर्मेशन यही कहता है। तो सब्जेक्ट जो है उसी से तो शुरुआत होगी। तो हमारे English में तीन पर्सन होते हैं, फर्स्ट सेकंड थर्ड। फर्स्ट होता है, हम सबसे ऊपर किसको रखते हैं? अपने आप को। तो फर्स्ट कौन होगा? बोलने वाला, यानी आई, स्पीकर। और मान लो मेरे साथ कोई और है तो दो हो गए, यानी बहुवचन हो गए, तो वो बन गया वी। और जब इंसान बात करता है तो सामने वाला होता है लिसनर, यानी कि सुनने वाला। जैसे अभी आप सब सुन रहे हैं मुझे, यू, चाहे एक हो तो भी यू, एक से ज्यादा हो तो भी यू। समझ आया? और जब भी हम बात करेंगे, हम आपस में तो करेंगे मैं, तू, आप, ये बोल के, लेकिन जब हम किसी तीसरे के बारे में बात करेंगे तो अगर वो एक है तो ही, she, it कोई नाम हो सकता है, दिस, दैट या सिंगुलर नाउन। और एक से ज्यादा होंगे तो दे, दीज, दोज या प्लूरल नाउन। तो ये होते हैं English में पर्सन्स यानी सब्जेक्ट। अब हम बात करते हैं इनका वर्ब के साथ क्या कॉम्बिनेशन बन सकता है। क्या कॉम्बिनेशन बनेगा बताओ? पता है आप सबको? ध्यान से देखो, यही कॉम्बिनेशन बनते हैं ना, ये कॉम्बिनेशन बनेगा, ये कॉम्बिनेशन बनेगा सबका, ठीक है। तो ध्यान से देखो बेटा, सब्जेक्ट जो है वो आपके रहते हैं, मैं का मतलब आय होता है, इसको ऐसे बोला जाएगा। हम यानी कि वी, इसको ऐसे बोलेंगे। तुम या आप तो यू बोलेंगे, वे या वे सब तो उसको दे बोलेंगे, ठीक है। इसी तरह अगर तीसरा बंदा लड़का है तो ही, लड़की है तो शी, और अगर टाइम बता रहे हैं नॉन लिविंग है तो इट, एक वचन है जैसे बच्चा, महिला, कुर्सी, तो चाइल्ड, वुमन और चेयर, और बहुवचन है तो बच्चे, चिल्ड्रन, महिलाएं, विमेन, कुर्सियां यानी कि चेयर्स। समझ आ गया सबको? क्लियर है?
ऑल डन तो रुके क्यों हो? लाइक करो ना इसी बात पे। ये समझ आ गया ना सबको? चलिए, उसके बाद आप क्या करेंगे? उसके बाद आप देखेंगे is M R कि आपके जितने भी सब्जेक्ट हैं, उनके साथ कौन सी हेल्पिंग वर्ब आएगी? कंफ्यूज रहते हो ना इसमें? भाई is M R कहाँ आएगा? वॉज़ वर कहाँ आएगा? Do does कहाँ आएगा? और हैज़ have कहाँ आएगा? यही तो कंफ्यूजन है सारी। तो आज सारी कंफ्यूजन दूर। सबसे पहले आप देखो, अगर आप कहना चाहते हो कि है, उसको हम कहते हैं इज़ और इसको ऐसे प्रोनाउंस किया जाएगा। हूँ का मतलब होता है एम, ऐसे बोला जाएगा, और है या हो, इसको हम English में आर बोलते हैं, इसको ऐसे प्रोनाउंस किया जाएगा। क्लियर है? लेकिन सब्जेक्ट कौन कौन से लगेंगे ये आप याद रख लीजिएगा। इज़ हमेशा लगेगा ही she it या किसी नाम के साथ या सिंगुलर नाउन के साथ। एग्जाम्पल देखो, वह एक लड़का है, ही इज़ अ बॉय. वह एक लड़की है, she is a girl. Ravi एक अध्यापक है, रवि इज़ अ टीचर. समझ आ रहा है आपको? ऐसे याद करनी है चीजें। ओके, now M जो है वो हमेशा आई के साथ आएगा, ये बताने के लिए हूँ, I am, मैं हूँ। तो मैं एक विद्यार्थी हूँ, I am a student. ठीक है, मैं 30 साल का हूँ, I am 30 years old. तो आपको जो भी कॉम्बिनेशन बताना है प्रेजेंट में I am ही रहेगा। क्लियर है सबको? इसी तरीके से है, हो, आर आएगा तो you, we, दे या प्लूरल नाउन बहुवचन के साथ आता है आर. तो हम दोस्त हैं, वी आर फ्रेंड्स. तुम तेज हो, यू आर स्मार्ट. समझ आ रहा है? तो ये कॉम्बिनेशन आपको हमेशा ध्यान रखने हैं। इसी तरीके से अगर आप और चीजें सीखना चाह रहे हैं तो देखो आज का जो हमारा ये डेमो क्लास है, ये कंप्लीट कोर्स मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ कल से। कल यानी कि 15 फरवरी, और कल आखिरी दिन है इस कोर्स में एडमिशन लेने का। तो जो भी बच्चे लाइव क्लास ऐसे ही सीखना चाहते हैं कंप्लीट कोर्स, वो इस कोर्स को ज्वाइन कर लें, क्योंकि आज डेमो क्लास है हमारी। तो कल से शाम को 7 बजे स्टार्ट हो रही है 30 live classes. इसमें आपको ये PDF मिलेंगी सारी जो भी आप देख रहे हो, ठीक है। प्राइस है इसका 499, 6 महीने के लिए। अगर आपको कोई कंफ्यूजन है, कोई क्वेरी है, आप इन दो दिए गए नंबर पर कॉल भी कर सकते हैं। कब करेंगे? सुबह 9 से लेकर शाम को 5 बजे तक, ठीक है भाई। तो ये सारी PDF आपको मिलने वाली हैं सिर्फ इस रेंज में।
और आपको ज्वाइन करना है English Lovers एप्लीकेशन पे। ये कोर्स कल से स्टार्ट है, live classes स्टार्ट है, मिस मत करना, बाद में मत कहना कि सर बताया नहीं। आप सबके इतने कमेंट आते हैं, मैंने ना चाहते हुए भी एक बार फिर से आप सबके लिए कोर्स लॉन्च कर दिया, जस्ट टू मेक श्योर कि मेरा कोई भाई बहन ऐसे ना कहे कि सर मैं रह गया। ठीक है, इसमें कंप्लीट ग्रामर आपको करवाई जाएगी जैसे आज हम कर रहे हैं। ठीक है, तो जरूर ज्वाइन कर लेना। अब हम बात करते हैं पास्ट में वॉज और वर की। तो पास्ट की बात करेंगे, बीते हुए समय की। तो था, थी के लिए वॉज, थे के लिए वर, और ये क्या है, ये किसके साथ आएगा, ही she it. ये दोस्तों ये ग्रुप याद कर लो आप, ये एक ग्रुप याद कर लिया, आधी से ज्यादा समस्याएं यहीं पे खत्म हो जाएंगी। निराधार, बंटाधार, सब कुछ खत्म हो जाएगा सिर्फ इसको याद करने से। और आए, इसके साथ क्या आएगा, ही वॉज, वह भूखा था, ही वॉज हंग्री। मैं उदास था, I was sad. मैं घर पर था, I was at home. वह बाजार में था, he was in the market. ठीक है, ऐसे आपको प्रैक्टिस करनी है वॉज और वर की। फिर जो सब्जेक्ट बच गए, यू, वी, दे या प्लूरल नाउन, इन सबके साथ क्या आएगा, इन सभी के साथ आएगा बेटा आपका वर। तो वे किसान थे, दे मतलब तीसरे एक से ज्यादा, दे वर फार्मर्स। हम बहुत खुश थे, वी वर वेरी हैप्पी। तो इसी तरीके से आपको बाकी के सेंटेंस की प्रैक्टिस करते रहनी है। ठीक है, और नेक्स्ट है हमारा हैज हैव हैड, जो आपको बहुत कंफ्यूज करता है। तो अगर आपके पास कुछ है या आप कोई काम कर चुके हैं, कर चुकी है, उसके लिए यूज करते हैं हैज का। और इनके सब्जेक्ट है ये ग्रुप जो मैंने आपको कहा था, आप समझ लो, इस ग्रुप के साथ आएगा हैज। जैसे उसके पास दो पेन है, ही हैज टू पेन। और अमित खाना खा चुका है, अमित हैज ईटन फूड। तो इस तरह के सेंटेंसेस आपको मिलेंगे सिर्फ और सिर्फ हैज के साथ। और जो हैव है वो आएगा बाकी बचे हुए सभी सब्जेक्ट्स के साथ, आई के साथ भी। जैसे उनके पास चार मकान हैं, दे हैव फोर हाउसेस। हम घर पहुंच चुके हैं, वी हैव रीच्ड होम। ये सभी आपको टेंसेस में कवर करवाया जाएगा। अभी आपको सिर्फ ध्यान देना है किस सब्जेक्ट के साथ कौन सी वर्ब आती है। ठीक है, और जो हेड है आपका वो पास्ट में आता है, हैज और हैव का, ये सभी सब्जेक्ट्स के साथ आएगा। हमारे पास तीन गाड़ियां थी, मेरे पास दो बड़े घर थे, मेरे पास एक बंगला था, मेरे पास इतने पैसे थे, ठीक है, मेरे पास आ, पांच गाड़ियां थी, मेरे पास दस खिलौने थे। आप जो भी पास्ट में बताना चाहते हैं सबके साथ हैड आएगा ही आएगा। ओके गाइस, समझ आ रहा है सबको?
और डू डज डिड, तो जैसे प्रेजेंट में आप कोई भी काम नहीं करते, ध्यान दीजिएगा, कोई भी काम आप नहीं करते उसके बारे में जब आप बताएंगे तो डज आएगा फिर से इस ग्रुप के साथ, जैसे वह अंग्रेजी नहीं बोलता, he does not speak English, वह मुझसे बात नहीं करता, he doesn't talk to me, वह स्कूल नहीं जाता, he does not go to school. समझ आ रहा है आपको? जो काम नहीं करते या सवाल पूछेंगे तो डज का यूज होता है सिर्फ। क्या सीमा तुम्हें जानती है? डज सीमा नो यू? और इस ग्रुप के अलावा जो भी बच गया उसके साथ आएगा डू। जैसे हैव के साथ भी ये ग्रुप आता है, उसी तरह डू के साथ भी ये ग्रुप आएगा। मैं चाय नहीं पीता, आई डोंट ड्रिंक टी। आप यहां ये भी कह सकते हैं आई डोंट हैव टी, ठीक है। तो आप देख लेना। उसके बाद did, same like had, past में जो भी आपने नहीं किया था तो उसके लिए। तो आई होप कि आप सभी को ये चीजें समझ में आई होंगी, है ना, और आप लोगों को ये पता चला होगा कि कैसे आप इन चीजों को सीख सकते हैं। और ये जो आपने फर्स्ट सेकंड थर्ड पर्सन किए हैं, ये सिंगुलर प्लूरल, ये आपको पता होना चाहिए। आप जब भी English में सेंटेंसेस बनाओगे हमेशा आपको इनकी जरूरत पड़ेगी। और last but not the least, एक बार फिर से ये मेरी एप्लीकेशन है, इस पे English Lovers पर आप spoken english का कोर्स कल से जो शुरू हो रहा है, कल यानी कि फिफ्टींथ फरवरी से शाम को मंडे टू फ्राइडे ये चलेंगे, मंडे टू फ्राइडे सेवन पी एम। और इसमें आपको थर्टी live classes मिलने वाली हैं, पीडीएफ्स भी मिलेंगे सभी क्लासेस के, और जितने भी पीडीएफ आपको चाहिए ना, चाहे वो वर्ड मीनिंग के, डेली यूज सेंटेंस के, सब कुछ मिलेगा इसमें, ठीक है। तो ये आप जल्दी से ज्वाइन कर लें। सिर्फ फोर डबल नाइन इसका प्राइस रखा गया है, the least price across all platforms, ठीक है, across all platforms. Six months की वैलिडिटी है, छह महीने तक ये सारी live classes आपके पास रहेंगी, आप देख सकते हो, ठीक है। तो अगर आपको ये कोर्स लगता है कि करना चाहिए, डेफिनेटली एनरोल कीजिए। और मेरे इंस्टाग्राम पर शॉर्ट्स या रील्स के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। कोई कंफ्यूजन हो मैसेज भी कर सकते हैं, लेकिन hi hello good morning good evening नहीं। कोई क्वेरी हो तो जरूर पूछना, कुछ सीखना हो तो जरूर जुड़ना, ठीक है। आप देखेंगे कि ये कितनी रील्स मैं बनाता हूं डेली बेसिस पे, आपको बहुत डेली यूज की चीजें मिलेंगी। तो English Lovers ऑफिशियल ये मेरा इंस्टाग्राम का हैंडल है, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। जो कोर्स आपको ज्वाइन करना है उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो गूगल प्ले स्टोर से English Lovers एप्लीकेशन डाउनलोड करें और आज से ही अपनी जर्नी शुरू कर दें, ताकि English सीखना एक सपना ना रह जाए, ठीक है। और उसके बाद अगर आपको फ्री स्टडी मटेरियल चाहिए तो मेरी ये वेबसाइट है www.englishlovers.in, I N, तो ये आपको मिल जाएगी। उसके बाद आप ग्रामर देखोगे तो वर्ब्स भी बहुत हैं, हजार पंद्रह सौ वर्ब्स हैं। आप spoken english पे जाओगे तो डेली यूज के word meaning, daily use sentences, सब कुछ मिलेगा आपको। ठीक है गाइस, समझ आ रहा है? आई होप आपको आज की क्लास से बहुत फायदा मिला हो। कोशिश कीजिए English को समझने की, ठीक है, बजाय कि इसको जल्दी जल्दी सीखने की। आप अगर समझ लेंगे तो English अपने आप अंदर से निकलेगी। अंडरस्टैंडिंग जरूरी है और उसके लिए ग्रामर का कोर्स भी उतना ही जरूरी है। ठीक है, उम्मीद करता हूं आज जितना भी समय आपने मुझे यहाँ दिया है वो आपके लिए फायदेमंद साबित हो। अगर आपको कोर्स की जरूरत है तो आप खरीद लीजिए, नहीं तो यहाँ पे सीखते रहिए, मुझसे जुड़े रहिए। ठीक है, और जाने से पहले लाइक भी कर दीजिए, ये मेरी आप सभी से इल्तिजा रहेगी। आप लाइक करते हैं तो एक मोटिवेशन मिलता है, बाकी बच्चों को भी नोटिफिकेशन जाता है, तो हम सबको अच्छा लगता है। <coughs> Okay everyone, thanks a lot for joining me today and I hope to see you tomorrow in live class at 7 PM. बाकी यूट्यूब पे मिलते रहेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all. ठीक है, लड़ लो, ठीक है, पढ़ लो भाई, पढ़ लो, पढ़ाई बिना कीमत नहीं है, थोड़ा दिमाग तय और ग्रामर सीखोगे तो चाहे पढ़ाई हो चाहे जिंदगी की कढ़ाई हो, हर जगह यहाँ चीज काम आओगी, नौकरी पेशम हर जगह, मतलब किताब पढ़ना हो, दिमाग बढ़ाना हो, बिना अंग्रेजी के काम ना चलता। तो मेरा चल गया, थोड़ी सीखे के बाद मैं चाहूँ मेरे भाइयों का भी चल जाए। ठीक है, तो सीखिए। गुड नाइट। और एक बार फिर से जो लोग हैं, हैप्पी वैलेंटाइन डे भाई सब ने, जोड़ों से या अलग हुए <laughs> सबको, और प्यार का माहौल है तो अपने मम्मी पापा, चाचा चाची, बेटा बेटी, बस सब ये यही वैलेंटाइन है सारा, मिलजुल के रहा करो। ठीक है, बाकी सबको ठीक है, love you, bye bye, good night.